प्यारे बच्चों, संख्या के विशा में आप सभी भली भाती परिचित हैं, जानते हैं, संख्या अर्था जैसे गणित्मी जिसका उपयोग किया जाता है, या गणना के लिए जिसका उपयोग किया जाता है, आप जानते हैं, एक, दो, तीन, चार, आप लोगोंने पहली कक् इसके विशाय में आपने पिछली कक्षाओं में भी अध्यान किया है, तो आईए, हम पिछली कक्षाओं में आपने जो अध्यान किया है, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए, पुनाह एक बार हम चर्चा करेंगे संख्या वाची प्रकरण पर, प्यारे बच्चों, आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वह विशय है संख्या वाची संख्याओं की विशय में आप जानते ही हैं आपने जैसे हम कहते हैं एक दो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस अब इन संख्याओं को संस्कृत में क्या कहते हैं एक को हम कहते हैं एका कहते हैं दो को कहते हैं वे तीन को कहते हैं त्रया चार को कहते हैं चतु पांच को कहते हैं पंच छा को कहते हैं सट या सड साथ को कहते हैं सब्त आठ को कहते हैं अश्ट नव को कहते हैं नव और दस को कहते हैं दस तो इस तरह से एक से दस तक की संख्या बहुत मुहत्पुन हैं क्योंकि इन ही पर अधारित आगे की संख्याएं हैं इसलिए इन संख्याओं को भली भाती जान लेना अवश्यक होता है आप जानते हैं ये जो एक से चार तक की संख्याएं हैं इनका रूप तीनों लिंगों में चलता है जैसे सब्दरूप होता है जैसे बालक का सब्द रूप चलता है बालका बालका उबालका इसी तरह से ये जो एक से चार तक के संख्याएं हैं इनका भी सब्द रूप अर्थात विभिन विभक्तियों में इसके रूप बनते हैं जैसे हम कहेंगे एक इसका सब्द रूप क्या होगा तो ध्यान दीजेगा हम जब सब्द रूप चलाते हैं तो उसमें एक वचन द्री वचन और बहुचन होता है लेकिन यहां पर हम कहा रहें एक एक कतात पर यह होता है एक वचन सितात पर यह है इसलिए इसके जीतने भी रूप बनेंगे चाहे वो रूप पूर्लिंग में हो, इस्ट्रिलिंग में हो या नपून सकलिंग में हो उनमें केवल एक वचन का रूपी ही बनेगा इसमें द्वीव चन और बहुव चन नहीं होगा तो पूर्डिंग सब्ड एक इसका सब्द रूप कैसे चलेगा आइए, देखते हैं जैसे देखते हैं आप एक, इसको मैं क्या कहेंगे पूर्डिंग में इसका रूप होगा एका लेकिन यही इस्ट्रिलिंग में क्या हो जाएगा प्रत्मई भक्ति में एका और नपुन्षक लिंग में एकम द्वित्य भक्ति में क्या होगा पूर्ड लिंग में एकम इस्ट्रिलिंग में एकम नपुन्षक लिंग में एकम त्रित्य भक्ति में पूर्लिंग एकेन, इस्ट्रिंग एकया, नपुन्शकलिंग एकेन चतुर्थी भक्ति में एकस्याई, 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 देखें, तीनों लिंगों में रूप चल रहा है पुल्लिंग में भी, इस्ट्रिलिंग में भी और नपुन सकलिंग में भी पंश्वी भक्ति में रूप होगा पुल्लिंग में एकस्मात इस्ट्रिलिंग में होगा एकस्याह और नपुन सकलिंग में होगा एकस्मात सश्ट्वी भक्ति में रूप होता है पूल लिंग में एकस्य इस्ट्री लिंग में एकस्या और नपुनसक लिंग में एकस्य सब्तमी भक्ति सब्तमी भक्ति में एक का एक वचन का ही रूप दिखें एक वचन में ही रूप बनेगा तो रूप होगा पूर्लिंग में एकस्मिन इस लिंग में रूप होगा एकस्याम और नपुनसक लिंग में रूप होगा एकस्मिन ध्यान दीजिये जैसे हमने सब्द रूप अध्यन किया था आपको ध्यान होगा कि नपुनसक लिंग और पूर्लिंग के जुरूप हैं तृत प्रत्मर्ण भक्ति और द्वितियावि भक्ति में आप देख रहें तंद शाडने में एक इसका पूर्णिंग रूप क्या है एका है एकम एकेन एकाय एकस्मात एकस्य एकस्मीन ऐसे हि इस्ट्रिलिंग में एका, एकाम, एकया, एकस्याई, एकस्याह, एकस्याह, एकस्याम ऐसे ही नपुन्शकलिंग में एकम, एकम, एकेन, एकाय, एकस्मात, एकस्य, एकस्मिन तो इस तरह से एक यह जो संख्या है इसके पुल्लिंग, एस्टिलिंग और नपुन सक्लिंग के विभिन विभक्तियों में रूप हमने देखा प्राश्ण उचता है जैसे हम कहते हैं कभी आप पाठ पड़ते हैं या अध्याय पड़ते हैं लिखा रहता है प्रथमह पाठ्यावा प्रथमह अध्याया तो एक जो है प्रथम कैसे बन गया देखे एक और प्रथम में अंतर है क्या अंतर है एक जब कहते हैं तो वहाँ एक संख्या का बोध होता है लेकिन जब हम प्रथमह कहते हैं या प्रथमह कहते हैं या प्रथमम कहे यह क्रमवाची संख्या है जैसे प्रथमाह इसका मतलब होता है पहला और एक हकतात पर यह होगा एक तो यह दोनों में अंतर है आपको क्रमवाची संख्या पर नहीं जाना है हमको क्या देखना है भी हम अध्यान कर रहे हैं कि एवल संख्याओं को क्रमवाची संख्या नहीं तो इस तरह से एक का होगे, ऐसे ही दो, दो को, दो के लिए सम्द प्रयोक किया जाता है, द्वी, इसका पूर्लिंग में रूप होगा, द्वव, द्वव, द्वाब्भ्याम, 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 द्वयोह, द्वयोह, यह पूर्लिंग का रूप हुआ, ऐ द्वे, द्वे, द्वाब्भ्याम, द्वाब्भ्याम, द्वयोह, द्वयोह, ध्यान दीजिए गया, दो की संख्या है, दो की संख्या के लिए नपून सक्लिंग में प्रयोक करेंगे, तब वहाँ क्या कहेंगे, तब वहाँ पर हम प्रयोक करेंगे, द्वे, द्वे, द्वाप भ्याम, द्वाप भ्याम, द्वयोह, द्वयोह तीन, तीन के संख्या को हम किस तरह से विभिन्न विभक्तियों में कह सकते हैं ध्यान दिजेगा तीन या तीन से अधिक के संख्या को हम संस्कृत में बहु अचन कहते हैं तो इसलिए इसका जो रूप बनेगा विभिनन वीभक्तियों में वे कैवल और केवल बहु वचन में इसका रूप होगा पूर्लिंग में तीन इस सब्दका रूप होगा प्रत्व में भक्ति में त्रयाह इस्ट्रिलिंग में इसका रूप होगा तीसरह नपुन्षक लिंग में त्रीणी द्वित्याई भक्ति में पूर्लिंग त्रीण इस्ट्रिंग तीसरह नपुन्षक लिंग में होगा त्रीण अधाने लेढ़ा क्या होगा आपको सही करना है और लेन फैसे ही क्यों हुआ हूगा त्रिभ्याह, इस्ट्रिलिंग में होगा तिस्ट्रिभ्याह, नपुन्शाक लिंग में त्रिभ्याह, पुल्लिंग पंच्वी भक्ति, त्रिभ्याह, इस्ट्रिलिंग तिस्ट्रिभ्याह, नपुन्शाक लिंग पंच्वी में त्रिभ्याह, पूलसकंलिंग में इसका रूप गोगा है थ्रियानाम को सप्तिरेंग में इसका रूप होगा। वकिमें अपर नियुक हो यहां भी ध्यान दीज़ेगा और दोनों के प्रत्मवेव्विभक्ति में आपको उंत दिखाए देगा बांकि सेज़विभक्तियों में रूप यद्धावत हैं तो इसतरह से तीन मिलिंगों में रूप आफ देखा रहे हैं डियासे कुछ कि बात करें तो पुलिंग में आप रूप देख पा रहे हैं तरया त्रीन त्रीभ्य यह हुआ इसलिंग में इसका रूप होता है तिश्रः तिंच्रिभ्य थे कि नाम हows têm किषा तुछ है और नपुनसक लिंग में इसका रुपम बनता है सब्सक्राइद कि नहीं को से दिरफ तरी पार यहीं संख्या इसी तरह हम कहते हैं डित कीड़ शरां exercise बनंगे क्यों क्योंकि चार की संख्या है हमने कहा वचनों की बात कहीं एक वचन कहते हैं एक की संख्या का बोध होता है दो कहते हैं तो दो की संख्या का बोध होता है और बहु वचन कहते हैं तो तीन या तीन से अधिक की संख्या का बोध होता है और अभी हम बात कह रहे हैं चार का, तो चार क्या है, चार तीन से अधीक है ना, हाँ, तो इसलिए इसका भी जो रूप बनेगा, वो कैसे होगा, ये बहु वचन में इसका रूप बनेगा, प्रत्मा से लेकर सब्तों भक्ति तक, प्रत्मे भक्ति, पूर्लिंग में इसका रूप होगा, चत्वारह, इसल त्रित्यव्य भक्ति में रूप बनेगा पूर्लिंग में चतुरह, इसलिंग में रूप बनेगा चतस्रह, और नपुन्सक लिंग में रूप बनेगा चत्वारी, त्रित्यव्य भक्ति में रूप बनेगा चतुर्भी है, इसलिंग त्रित्यव्य भक्ति में रूप बनेगा चतुर्थी भक्ति में चार का पूर्लिंग में रूप बनेगा चतुर्थी भक्ति में चार का पूर्लिंग में रूप बनेगा चतुर्थी भक्ति में वही रूप बनेगा चतुर्थी भक्ति में बना है सभी में जैसे पूल लिंग में देखते हैं, पंच्छी भक्ति, क्या होगा? चतुर्भ्याह सच्छी भक्ति में रूप बनेगा पूलल लिंग में चतुरुनाज्डुनाम इस लिंग में इसका रूप बनता है चता स्रीणाम नपुनसक लिंग में रूप बनेगा चतूरुनाम सब्तमवी वक्ति पूर्लिंग में इसका रूप बनेगा चतूरसु इस लिंग में रूप बनेगा चतस्रीशु और नपुनसक लिंग में रूप बनेगा चतूरसु तो इस तरह से चार की संख्या का तीनों लिंगों में रूप हमने देखा आईए एक बार केवल पूर्लिंग को देखते हैं पूर्लिंग का रूप आप देख पा रहे हैं प्रत्व में वक्ति में है चत्वारह द्वित्मि एक साथ बोलता हूँ मैं इसी तरह से इस्त्रिलिंक का रूप और नपुन्सक लिंक का रूप देख रहे हैं आप तो इस तरह से एक से चार तक की जो संख्याएं इसके तीनों लिंगों में रूप चलते हैं लेकिन चार से आगे की जो संख्याएं हैं इनका जो रूप है वो केवल और केवल बहुवचन में चलता है और ये इसका एक ही रूप जलता है यइन लिंगों में भेद नहीं होता है जैसे हुन पांच कहते हैं पांच की संख्याएं का आप देख रहे हैं पांच इसको हम क्या कहेंगे प्रत्वमई भक्ति में इसका रूप बनेगा पंच दित्याई भक्ति में होगा पंच त्रित्याई भक्ति में रूप बनेगा पंच भीह चतुर्थी भक्ति में रूप होगा पंच अभ्यह पंच भक्ति में रूप होगा पंच अभ्यह सश्ट् इसी तरह से एक ही लिंग में चलेगा अर्थात यहां कहें कि तीनों लिंगों में इनका रूप जो है एक समान होता है तो जैसे पांच की संख्या का जो रूप आप देख रहे हैं जैसे पंच, पंच, पंच भीह, पंच अभ्यह, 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 इनको संस्क्रित में क्या कहा जाता है इसके विशे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो एक से दस तक की संख्याओं के विशे में अब भली भाती परिचीत हैं जैसे एक को कहते हैं एक हाँ, दो को कहेंगे द्वे, तीन को कहेंगे त्रयह, चार को कहते हैं चतुह, पांच क कौते हैं इसके आगे की जो संख्याएं उसको क्या कहेंगे आगी की संख्याइते ग्यारा को संस्कृत में क्या कहेंगे यह जानना वहत जरूरी है क्या कहेंगे बिल्कुल सही कहाँ आपने 11 को कहते हैं एका 10 और 12 को 12 को कहते हैं द्वा 10 देखिए यह जो हमने पढ़ा है पहले इकाई संख्या और दहाई संख्या के विशा में जानते हैं तो दस जैसे कहते हैं तो उसमें एक क्या है वो दहाई अंक है तो वैसे ही जैसे हम ग्यारा कहते हैं ग्यारा कतात पर यह क्या है उसमें एक और एक दो बार है लेकिन एक जो है वो दहाई का अंक है और एक एकाई का अंक है तो ग्यारा कहने के लिए क्या कहना पड़ेगा जो एकाई का अंक है उसको हम पहले कहेंगे उसके बाद फिर दहाई के अंक को कहेंगे तो इस तरह से हम 11 कह पाएंगे अब देखते हैं एक और एक तो एकाईक अंग क्या है? एक है और दाईक अंग क्या है? 10 है तो एक और 10 दोनों के मिला दीजिए वो बन जाएगा एका 10 तो एका 10 है थाथ 11 ऐसे ही 12 इसका तात परिह हुआ 12 13 के लिए कहेंगे त्रयो 10 14 के लिए कहेंगे चतूर 10 15 के लिए कहेंगे पंच 10 और 16 के लिए कहते हैं सो 10 17 के लिए कहते हैं सब्त 10 18 के लिए कहते हैं अश्टा 10 19 के लिए कहते हैं देखे 19 के लिए दो प्रकार से आप कहा सकते हैं उन्निस को एक हम कहा सकते हैं नव दस या एकोन विन सतिय और भी इसको कहते हैं विन सतिय यहां उन्निस जो है इस संख्या को दो प्रकार से हमने क्यों कहा इसलिए क्योंकि उन्निस में हम देखते हैं नव जो है एकाई का अंक है तो हमने कहा नव और दाई का अंक है दस तो न एक नहीं है, या कहें कि एक कम है, इसमें विन सती है, विन सती कहते हैं 20 को, तो 20 में एक कम, अर्थात 19, यही हुआ न, तो ऐसा ही, संस्क्रिट में इसको हम दोनों तरह कह सकते हैं, नावदस भी कह सकते हैं, और एकोन विन सती भी कह सकते हैं, इसी तरह से आगे की जो संख्या आको कि तो इसको कहा है और अरधाति को उसको कहेंगे बहुत है उसमें जैसे आप को पच्यांगो इस तरह से विकैसे कहते हैं शूतिक है उनका क्या बोगारी से विकि ba तब पिर पाँंच और है उसमें तब उसको आपने कहा तो स्तवार्ण 25 चाहे हुए इस तरह से क्या हो गया उसको आपने कहा 25 और क्या चाहें olive तब वहाँ एकाई के अंक को हम पहले लेते हैं और फिर दाहाई के अंक को उसके पस्चात रखते हैं तो जिस 25 को आप 25 कह रहे हैं इसी को जब हम संस्कृत में कहेंगे तो 20 को हम कहते हैं 20 और 5 को कहते हैं 5 अब हमको एकाई को पहले कहना है तो पंच को आप पहले लिआएं पंच विल्सति यह 25 ऐसे ही सज़ विल्सति यह सब्त विल्सति यह ऑश्ट विल्सति है नव विल्सति यह भी कहेंगे और एक ओन 300 भी कहेंगे क्यों क्योंकि 300 कहते हैं 30 को तो 9 300 भी कहेंगे और एकोन 300 भी कहेंगे फिर कहते हैं 30 30 को कहते हैं 300 अब ऐसे 31 कहना है तब क्या कहेंगे 31 के लिए हम कहते हैं 1 300 32 32 के लिए प्रयोग करते हैं 2 300 33 के लिए कहेंगे त्री त्रिनसद, चोंतिस के लिए कहेंगे चतूर त्रिनसद, पैंतिस के लिए कहेंगे पंच त्रिनसद, चथिस के लिए कहेंगे सज त्रिनसद, सैंतिस के लिए कहेंगे सब्त त्रिनसद, आड़तिस के लिए कहेंगे आश्ट त्रिनसद, और उन्चालिस के लिए कहेंगे नाव त्रिंसत या एकोन चत्वारिंसत देखिए जैसे हम कहते हैं क्या कहते हैं उन चालिस कहते हैं चालिस में उन है अर्थात एक कम है उसको हम उन चालिस कहते हैं इसी उन को अर्थ उन मतलब क्या हुआ? न्यून, न्यून मतलब कम, एक कम है, उसको कहते हैं, उन चालिस कहते हैं हिंदी में, और ऐसे ही जब हमको इसको संस्क्रिट में कहाना होगा, तब क्या कहेंगे? तब इसके लिए हमको यह जानना होगा, कि चालिस को संस्क्रिट में क्या कहते हैं तो 40 को कहा जाता है चत्वारिनसत और उसमें एक कम अर्थात 49 हो गिया तब उसको क्या कहेंगे एकून चत्वारिनसत इस तरस कह सकते हैं या दूसरा तरीका क्या है तीस और नव दाइक अंक क्या है तीन है अर्थात वो तीस है वो तो तीस को कहते हैं क्या त्रिनसत कहते हैं अब उसके बाद फिर क्या है? नव है तो एकाई को चुकिए हमको पहले लेना है तब हमने कहा नव त्रिंसत या एकोन चत्वारिंसत इस तरह से कह सकते हैं उन चालिस को फिर चालिस के लिए चत्वारिंसत प्यारे बच्चों इसी तरह की क्रम को आगे बढ़ाना है जैसे एक चत्वारिंसत द्वी चत्वारिंसत त्री चत्वारिंसत पंच चत्वारिंसत सड तस पंच चत्वारिंसत इसके फस्चात सड चत्वारिंसत सब्त चत्वारिंसत अस्ट चत्वारिंसत नव चत्वारिंसत नव चत्वारिंसत भी कहेंगे और क्या कहेंगे? हाँ, दूसर के लिए कहेंगे एकोन पंचासत कहेंगे क्यों क्योंकि पंचासत कतात पर होता है पचास या कहें कि पचास को पंचासत कहा जाता है तो एकोन पंचासत और नवचत्वारिनसत दोनों कतात पर यह है उनचास फिर पचास के लिए हम कहेंगे पंचासत ऐसी आगे बढ़ते चले जाएं देखेंगे इन क्यावन को क्या कहेंगे इन क्यावन को हम कहते हैं एक पंचासत बावन के लिए द्वी पंचासत तीरपन के लिए कहेंगे त्री पंचासत चववन के लिए कहेंगे चतूर पंचासत पचपन के लिए कहेंगे पंच पंचासत चपन के लिए कहेंगे सच पंचासत संतावन के लिए कहेंगे सप्थ पंचासत अंठावन के लिए कहेंगे अश्ट पंचासत और नम पंचासत वा एकोन सस्टि है और फिर स साथ यह होगा एक साच तक की संख्या हैं चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए अबhodou एक सच कहना है ऐक सच के लिए क्या कहना पड़ेगा इक्सट अब जैसे लिंगते हैंые क्या होता है दाहाई का अंक क्या है? सश्टी अर्था साथ है और एक है तो एक सश्टी है द्वी सश्टी है त्री सश्टी है चतूर सश्टी है पंच सश्टी है सट सश्टी है सब्त सश्टी है अस्ट सश्टी है नम सश्टी है वा एकोन सब्तती है और सब्तती है तो यह हो गया 101 से लेकर के, 70 तक की संख्यांई, ऐसे ही, हमको आगे की संख्या कहना है, अब 70 के आगे 57 को क्या कहेंगे? 71 के लिए भी आपको वही तरीका अपनाना है आपको दहाईक आंग देखिए और इकाईक आंग देखिए दहाईक आंग कहता है सब्तति है और इकाईक आंग कहता है एक तो कहेंगे एक सब्तति है 71 हो गया आगे की संख्याई जो है वो in a seminar 2017 सब्सक्राइब उस दी सबसेति है तरी थी सब्सक्राइब नियुक्त की सबसेति कि democrat सब्सक्राइब मतलब तेखे सब्टती का मतलब हुआ सब्टक मतलब साथ तो सट्र और साथ कितना हुआ सब्टक परिक्षा में पूछा भी जा-सकता है कि- similarly कि इसके साथ को संश्क्रीत बृब सबसकित में कई को आपको पहचानन होगाट कि्या कि दभाएं संश्कुल सब्टति है सटर और इकाई का मान कितना है साथ है साथ को क्या कहते हैं सब्त कहते हैं और दाहिका अंक सब्टति है तो सब्त सब्तत्य है ये कहेंगे अश्ट सब्तत्य है नवसब्तत्य है वा एकोनासिति है और असिति कोताथ पर होता है 80 कि अधिक कैसे के लिए उन्ट्राइब आपका क्याओ और वłem किसे इनके क्या कहले कि तो इक्यासी जैसे क्熱्रिमें मं क्या देखते हैं जी आर्ध को उसका मान कितना हुए वह गया जह एक्यासी यह होगा लेकिन यहां होता क्या है एक कहते हैं उसमें अ है और असीति आगे अ है तो दोनों का योग हो जाता है दोहाई पर संधी हो जाती है एक का में अलगा हुआ है वो और असीति ही का यह दोनों का योग हो जाता है और इस तरह से फिर यह बन जाता है क्या एका ऐनासीति है दो के लिए क्या कहेंगे दो के लिए कहेंगे XD या दोनों का संधी हो जाएगा तो दोनों और 85 के लिए पंचा सिती है यह हो जाएगा 86 के लिए क्या कहेंगे सडधन असिती इती सड़ सीती है दिखें सड कहते हैं उसमें हलंत लगा हुआ है इसलिए वहां क्या हो जाएगा सड़ सीती है और सत्यासी के लिए सब्तधन असिती इती सब्तासिती है अश्टधन असिती इती अश्टासिती है नवधन असिती इती नवासिती है नवासिती जैसे हम हिंदी में प्रयोक करते हैं वही नवासिती है जिसको संस्कृत में नवासिती ही कहा जा रहा है या कहें कि संस्कृत में जिसको नवासिती ही कहा जाता था उसको ही आज हम नवासी की रूप में जानते हैं तो नवासिती है अर्थात अस्सी और नव इसको दूसरा क्या कहेंगे इसको नब्बे किल क्या कहती है यह हमको जानना होगा नब्बे के लिए हम कहते हैं नवाति है और नवासी में क्या है नवासी में एक नहीं है एक कम है तब उसको क्या कहेंगे एकोन नवाति है ये भी हम कहेंगे तो इस तरह से हमने देखा अभी एक्यासी से लिका नब्बे तक की संख्या है ऐसे ही आगे हम देखते हैं इन क्यान किल कहेंगे इन क्यानवे के लिए के लिए के लिए के लिए त्री नवति है चारावी के लिए के लिए यहां द्यान दिजेगा 96 96 को हम क्या कहे ngay इसको दो तरह से आप का सकते हैं दूसरा यदि दोनों में संधी हो गई दोनों को एक साथ लिए fulfill दिखेंगे तब वहाँ पर क्या हो जाएगाceu होसे ना द Bishop पजाएगा और साथ साथ सामने वालगे जो नवति कन भाप है इसमें हुसमें परिवार्टन होगः जाएगा और फिर वह रूप बन जाएगा सचनवाति होगा कहेंगे या स्रनवाति कहेंगे स्रनवाति यहाँ पर संधी रूप हो गया इस तरह से इसमें परिवर्तन होता है विशेज ध्यान रखने योग जिवात है ऐसे ही संतानवे कहेंगे तो संतानवे के लिए क्या कहेंगे सब्त नवतिह अंठानवे के लिए अश्ट नवतिह निन्यानवे के लिए नवन नवतिह कहेंगे या एकोन सतम कहेंगे सव को क्या कहते हैं सव को काते हैं सतम और 99 अरथात सौ में सकी कम है कुल यह सकते हैं लेकिन सव से अधिक काते हैं इसके लिए इसके लिए ल sends यह बहुत है जैसे हम इसको 25 कहते हैं अग्रेजी में इसको 25 कहते हैं तो अभी हमने देखा कि 20 को कहते हैं विनसती कहते हैं और जिसको 5 कहते हैं उसको 5 कहते हैं और संस्कृत में उसको 5 कहते हैं लेकिन संस्कृत में जब हमको 25 कहना है तब उसको हम क्या कहते हैं तब हम वह जो 5 है उसको सा लिखने का जो तरीका है जैसे अंगरजी में चलता है जिसको पहले लिखा जाता है उसको हम बाद में लीख रहे हैं और जिसको बाद का हिस्सा है जो past इसको हम पहले लिखते हैं तो इस तरह से 25 होता है हिंदीं 25 कहते है इसको संस्क्रित में क्या कहेंगे? तो ऐसे ही 100 से अधिकर जो संख्याये हैं उप संस्कृत में कहना हो जैसे 1001 कहेंगे तो 1001 में क्या है? एक सव, मतलब सतम पहले है, उसके बाद फिर एक है, तो एक कहा है, वो हमको इकाई आंक दिखता है, लेकिन हमको करना क्या है, इकाई को पहले लेकर आना है, तो क्या कहेंगे उसको, उसको फिर उसके लिए प्रयोक करेंगे, एकाधिकम सतम, सव में एक अधिक है, एकाधिकम स पर यहां पर यहां पर दोनों में संधी हो जाती है तो यहां पर यहां सर संधी हो जाता है और फिर वह रूप बन जाता है द्वाय धीकम सतं एक सो तीन के लिए कहेंगे एक सो तीन इसके लिए कहेंगे त्राय धीकम सतं त्री धन अधिकम धन सतं एती त्राय धीकम सतं संधी होगे यहाँ पर त्री धन अधिकम त्राय धीकम त्राय धीकम सतं एती एक सो तीन एक सो चार के लिए कहेंगे चतूह अधि टैसे करते हैं तो यहां पर भी संद्ढी हो गई सतम से 5 अधिक है 100 से 5 अधिक है तो इसलिए क्या कहेंगे पंच अधिकम सतम वा पंचाधिकम सतम ये कहेंगे और 96 के लिए 106 के लिए क्या कहेंगे और चया क्या है अधिक है किसमें सतम में तो सढध कम सतम या इसी तरह से 107 के लिए कहेंगे इहां पर भी संधी हो गए ध्यान दीजिए दिर्गतशवर जाता है तो तो दोनों का योग हो जाता है क्या बन जाता है वह सपताधीकम सतम 107 ऐसे ही 108 कहना है तब क्या होगा आठ के लिए का कहते हैं आठ के लिए कहते हैं अस्ट कहते हैं और सतम तो अस्टाधिकम सतम इती एक सव आठ एक सव नौ के लिए क्या कहेंगे नौ जो कहते हैं उसके लिए प्रयुक्या जाता है नव का तो नवाधिकम सतम इती एक सव नौ और एक सोदस के लिए क्या कहेंग कि ciao 110 के लिए प्रयुक्य जाएगा दस खीक म सतम हब दसा धीक म सब्सक्राइप सव में दस अधिक है कि सव में दस अधिक है तो हम पहले कहते हैं सूकि की प-शेंगे बढ़ते हैं तो दहाइ का अंक पहले उसके बाद पिर सेकड़ा का अंक लेंगे तो दसाधीकम सतम यह कहेंगे 110 के लिए इसी तरह से 111 से 120 तक की जो संख्याएं है इन संख्याओं को क्या कहेंगे आई देखते हैं इसमें 111 कैसे बनता है इसमें तीन अंक हैं कौन कौन से तीन अंक आपको दिखाई दे रहा है प्रतम अंक जो है वो क्या है वो सैकड़ा का यह सतम को बताता है अद्वितिय अंक जो है वो क्या है दहाई का है वो दस को बताता है और तीसरा जो है इकाई का अंक है वो इकाई को बता रहा है तो इकाई में एक दिख रहा है और दहाई में एक दिख रहा है वो उसका मान क्या हुआ इकाई में जो एक है उसका मान हुआ एक दहाई में जो एक दिखाई दे रहा है उ उसका मान हुआ सतम तो एका दस एका दस कताद पर यह हुआ ग्यारह तो एका दस अधीकम सतम यह हो गया 111 12 के लिए क्या कहेंगे 12 के लिए प्रेवक्तिया जाता है 12 का तो 12 अधीकम सतम है ती 112 त्रयो दस अधीकम सतम यह कहेंगे 113 को ऑसे 114 के लिए क्या कहेंगे इसके लिए प्रेवक्त करेंगे करेंगे इति हो गया 116 ऐसी ही 116 इसके लिए प्रयोग किया जाएगा सब्त दसाधिकम सतम, 118 के लिए कहेंगे अश्टादसाधिकम सतम, और 119 के लिए नमदस अधिकम सतम, या इसको क्या कहेंगे? एकोन विन सतिह अधिकम सतम, यह होगे 119, ऐसे ही 120, 120 के लिए प्रयोक करेंगे विन सतिह अधिकम सतम, 121 से 130 तक की जो संख्या हैं, इनको संस्क्रित में क्या कहेंगे? आई, देखते हैं, तो तरीका वही है कि हमको क्या करना है, एकाई और दाहई की जो अंक हैं, उनको पहले कि लाना है, मने क्रमसह, और उसके बाद फिर सैखड़क की अंक को कहेंगे, अब एक सब 21 कहते हैं, यह आप देख रहे हैं, दाहई का अंक है, उसका मान है, इसका मान है, एक है, तब इसको क्या कहेंगे? एक विन सतिह सतम एक विन सतिह अधिकम सतम यती एक सव एककीस एक सव एककीस को क्या कहेंगे? एक विन सतिह अधिकम सतम एक सव आइस को क्या कहेंगे? एक सव आइस को कहेंगे? द्वी विन सतिह अधिकम सतम एक सव तेश को कहेंगे? 3-5-7 124 को 124 को कहेंगे 4-5-7 125 के प्रयोग करेंगे 5-5-7 126 के लिए कहेंगे 7-5-7 127 के लिए प्रयोग करेंगे 118 के लिए कहेंगे 8-5-7 ये कहेंगे 128 के लिए 139 के लिए फिर से दो प्रकार्श कहेंगे 9-5-7 भी कहेंगे और एकोन त्रिन्सत अधीकम सतम भी कहेंगे और 130 के लिए प्रयोग करेंगे त्रिन्सता धीकम सतम त्रिन्सत धन अधीकम त्रिन्सता धीकम सतम ये हो गया 130 इसी तरह से 131 से 140 तक की जो संख्याएं हैं उनके लिए हम प्रयोग करेंगे देखे चत्वारिन्सत कहा जाता है 40 को ये हमको ध्यान रखना है ये जो संख्या प्रक्रण है इसमें जो 10-10 की जो संख्याएं हैं पहले तो एक से दस की जो संख्या हैं एक हाँ द्वे त्रया हाँ चतु पंच सट सब्त अर्ष्ट नव दस ये महत्वपूर्ण है इसके अतिरिक्त जो आपको दहाई-दहाई अवाला अंकजो दिखाई दे रहा है जो संख्यात्मक्मान है वो जैसे कि आप देख रहें नीच पति है और सतम ये जो संख्या है ये महत्वपूर्ण है इनको हमको जानना होगा तभी हम इन से आगे की जो संख्याएं है उसके बारे में कह सकते हैं उसको क्या कहते हैं ये जान सकते हैं बता सकते हैं जैसे आपको 31 कहना है तब 31 को जानने के लिए क्लिए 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 क् प्रेव किया जाएगा 130 अधिक सतम 132 के लिए 132 के लिए कहेंगे 237 अधिकं सतम 133 के लिए कहेंगे चतूर 300 अधिकम सतम 135 के लिए कहेंगे 5300 अधिकम सतम 136 के लिए कहेंगे 137 के लिए कहेंगे सब्त त्रिनसत अधिकम सतम 138 के लिए कहेंगे अश्ट त्रिनसत अधिकम सतम और 149 के लिए पुना दो तरह से कहेंगे 149 के लिए कहेंगे नव त्रिनसत अधिकम सतम या एकोन चत्वारिंसत अधिकम सतम देखें एकोन चत्वारिंसत किसको कहते हैं एकोन चत्वारिंसत कहते हैं 49 को तो हमको कहना कितना है एक सब 49 कहना है तो एकोन चत्वारिंसत अधिकम सतम एती एक सब 49 या 149 को दूसरी तरीका से क्या कह सकते हैं एक सो चालिस को कहा जा सकता है नाव त्रिनसद अधिकम सतम और एक सो चालिस को क्या कहेंगे एक सो चालिस के लिए हम कहते हैं चत्वारिनसद और एक सो चालिस के लिए क्या कहेंगे 140 के लिए कहेंगे चत्वारिंसत अधिकम सतम एसे एक चत्वारिंसत अधिकम सतम अर्थाथ 140 ये हो गया अब 141 से 150 तक की जो संक्या है इनको हम क्या कहेंगे दिखिए वैसा ही करना है जैसे अभी हमने अभ्यास किया है इकाई के अंको पहले फिर दहाई के अंको फिर सैकड़े के अंको संस्कृत में रखेंगे और इस तरह से हम जो विभिन संख्या है इनको कह सकते हैं बता सकते हैं एक सव एक चालीस के लिए क्या कहेंगे, एक सव एक चालीस में देख रहे हैं, एकाई का अंक है एक, उसका मान भी है एक, और दाहई का मान है चार चत्वारिनसत, चालीस, दाहई में चार दिखाई दे रहा है, उसका मान कितना है, चत्वारिनसत है, और सैकडा में क्या दिख अर्थात 142 रहे就是說 लिए यह एक 244 चत्वारिंसत अधिकंसतम ये कहते हैं 145 को सच चत्वारिंसत अधिकम सतम ये कहते हैं 146 को सब्त चत्वारिंसत अधिकम सतम ये कहते हैं 147 को अश्ट चत्वारिंसत अधिकम सतम ये कहते हैं 148 को 149 इसको पुना दो तरह से कहेंगे पहला तरीका क्या होगा? पहला तरीका ये है कि नवचत्वारिंसत अधीकम सतम ये एक तरीका हो गया एक सँनचास को कहने का दूसरा तरीका क्या होगा दूसरा तरीका के लिए आपको 50 को क्या कहते हैं जानना होगा 50 को क्या कहते हैं? हाँ बिल्कुल सही कहा 50 को कहते हैं 57 तो एक सब उन 맞는 चास जब कह रहे हैं तो उसमें क्या है? 150 में एक कम है तो एक कम के लिए क्या सब्दा प्रियोक करते हैं? एक, हाँ तो भी सब्दाए बिल्कुल ठीक कहा आपने एक सब्दाइ तो पचास में एक कम है तो एकॉन पंचासत यह उनचास के लिए विए है अभ़ इस काम को कहना क्या है एक सवव उनचास कहना है तब क्या कहेंगे एकोन पंचासत अधिकम सतम इती एक सव उन्चास और एक सव पचास एक सव पचास को क्या कहेंगे एक सव पचास को कहेंगे पंचासत अधिकम सतम वा एक सव पंचासत अधिकम सतम ये कहेंगे तो इस तरह से हमने एक से लेकर 150 तक की जो संख्याएं हैं इनको संस्कृत में क्या कहते हैं या इसको कैसे अभी व्यक्त किया जा सकता है इसके विशा में अभी अभ्यास किया और इन संख्याओं से संबंधित विभीन परिक्षाओं में अलग-अलग तरह के प्रस्म पूछे हो जाते हैं कभी सामाने रूप से कोई एक संख्या लिखी हुई होती है देखिए संख्या लिखने का जो संख्यात्मक तरीका है जैसे आप देख रहे हैं 125 जैसे लिख दिया अब इसको संश्कृत भी क्या कहेंगे यह कहा जाएगा तब आप क्या कहेंगे तब उसके लिए फिर आपको जानना होगा कि इकाई कमान क्या है दहाई कमान क्या है और सेखड़े कमान क्या है और इसको किस तरह से लिखा जाता है तो आप देखेंगे जैसे 125 कहा जा रहा है परिक्षम पूछ दिया गया यह 125 लिखा हुआ इसको संस्कृत में लिखिए यह कहा गया तब क्या तब आप देखें पांच को कहते हैं पांच को कहते हैं पंच कहते हैं उसमें दाही का मान क्या है दाही में दिख रहा है दो मान क्या है उसका 20 20 को क्या कहते है विनसती है तो पंच विनसती है और यह क्या है 25 क्या है यह अधिक है किसमें तो इस तरह से आप 125 को बता सकते हैं तो परिक्षा में इस तरह के संखयाइं कभी यह होगा कि आपको वे लीखा हुआ होगा सब्धव के रूप में लिखा हुआ हो जाया हुआ संख़ात्म होगा और इसों आपको उटमinesya blind की लिखना है संख्यात्मक रुप में लिखना है अंकों के रुप में लिखना है अब उसके लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा आपको जानना होगा नव का मतलब होता है नव चत्वारिनसत का मतलब हुआ चालीस और अधिकम मतलब जादा है किस से फिर आगे देखे क्या लिखा है सतम तो सतम में क्या है अधिक है कितना चत्वारिन सत्थ और नौ तो सतम के लिए एक आप सैकड़ा का अंक लिख लीजिए केवल सतम की बात कहीं जा रही है तो अर्थात एक की बात कहीं जा रही है द जैसे एक सव कहना है तो किवल सतम कहेंगे लेकिन पांच सव कहना है तब क्या कहेंगे तब उसके लिए हम पंच सतम कहेंगे तो सव कहना है तो किवल हम सतम का प्रयोक करेंगे जैसे सव रूपिये कहते हैं तो सतम रूपय कानी ये कहेंगे लेकिन पांच सुरूपय कहेंगे बात कही जा रही है और उसमें कितना है चत्त्वार इंसत्क कहाया है आर मतलब फिर क्या नहीं anarchता है घुट हम इक लिखेंगे dal books उसकी लिखेंगे यह ज्यूंत्र है तो एक लिखेंगे और दाहै इकाई के स्थान पर कहा गया है नव तो वहां हम लिखेंगे नव तो इस तरह से हो जाएगा एक सव उन्चास तो नव नव चत्वारिंसत अधिकम सतम इसका तात्परी क्या हुआ इसका मतलब हुआ एक सव उन्चास कहा जा रहा है तो प्यारे बच्चों इसी तरह से और कुछ प्रस्ण मैं आपको दे रहा हूं और इन संख्यात्मकर अपको लिखना सज त्रींसत अधिकम् सतम इन संख्याओ को अंख के रूप में कैसे लिखेंगे यह आपको लिखना है तो यह आपका परिक्षन होगा। अभी हमने जो अभ्यास किया है, वो कितना सीख पाए है, इसके परिक्षीत के लिए प्रस्थन आप हल करेंगे और हल करने को परशात, अपने वीशाय सिख्षक क्छों हैं, इन से इसका परिक्ष industry कराएंगे प्राप्त कि संस्क्रित में क्या कहते हैं या उसको अभियक तक किया जाता है इसके और है तो आज के लिए इतना ही पुनाएकवार्म सर्व्यभ्यो नमो नमः